बड़ी प्यारी कथा है भगवान ने चरण दाबे भगवान अपनी भक्तों को मिलते हैं अवस्था जब शुद्धतम हो जाती है करने में भी बड़ी आसान है करने में आसान है और अव्या है कभी ख्षय नहीं होती है कभी व्या नहीं होता भक्ती एक बार किसी ने जिसने की है उसकी भक्ती नश्ट नहीं होती कभी नहीं कैसे होगी जिसने भगवान की भक्ती की है वो भक्ती तो इटर्नल है आध्यात्मिक है आध्यात्मिक ताका कभी नाश्ट नहीं होता प्रेम इटर्नल है प्रेम सांसारिक वस्तु नहीं है लोगों ने सांसारिक वस्तु को प्रेम कहके पुकाराए वो बात जुदा है जैसे किसी लड़के का एक लड़की के शरीर को देख करके आकर्शन हो जाता है और वो कहता है कि मुझे प्रेम हो गया यह शब्द यहां उप्युक्त नहीं है आकर्शित हो गया यह तो उप्युक्त है उसके सुन्दर बदन को देख करके बलड बॉंस के बने हो यह शरीर को देख करके उसकी चमड़ी को देख करके आकर्शित हो गया आकरशिक सब तो उप्यूगता है लिए प्रेम हो गया बड़ी बात है प्रेम तो आत्मा से आत्मा का होता है उसी को प्रेम कहा जाता है प्रेम तो आत्मा का पर्मात्मा से होता है उसी को प्रेम कहा जाता है प्रेम शरीर के इस्तर पर होता है उसे प्रेम नहीं कहा जाता, उसे तो काम वासना कहा जाता है, लश्ट कहा जाता है मन के इस तरपर होता है, उसे भी प्रेम नहीं कहा जाता, वो भी भौतिक इस तरपर ही है इसलिए उसको भी अटेश्मेंट कहा जाता है, इंटर्टेर्मेंट कहा जाता है मनो रंजन कहा जाता है कि मेरा मनो रंजन उनके साथ होता है प्रेम नहीं प्रेम तो होता है आत्मा से आत्मा के साथ ब्रह्मिस्तर पर प्रेम होता है उससे नीचे नहीं तो ये अव्य है इराज विद्या है अर्जुन और गुप्त से गुप्त है राजविद्या राजगुयम पवित्रम अति पवित्र है इदम उत्तमम और ये उत्तम भी है इसते उत्तम कोई नहीं है राजविद्या राजगुयम पवित्रम इदम उत्तमम प्रतक्षाव गमम धर्म्यम धर्म का मुकुट है करने में प्रतक्ष फलदायनी है सुसुकुम आनंद की दाता है परमानंद की दाता है कर तुम अव्ययों करने में आसान भी है और अव्यय है कभी नाश नहीं होता भक्ती का कभी नाश नहीं होता इसलिए तो भगवान घोसना करते हैं कि नयमे भक्ता हो प्रनिश्यती अर्जुन मैं सत्त प्रतिग्या करता हूँ मेरे भक्त का कभी नाश नहीं होता क्यों नहीं होता कि भक्ती का नाश नहीं होता भक्ती इटर्नल है आध्यात्मिक है तो भक्ती का नाश फोर एवर है आपका मनोरंजन भंग हो सकता है काम वासना भंग हो सकती है बक्ती जो प्रेम है जो आध्यात्मिक प्रेम है वो कभी नश्ट नहीं होता प्रतक्षावगमम धर्म्यम सुसुकम कर्तुम एव्ययम तो भगवान सरी कृषिन की भक्ति स्रेष्ट है सर्व स्रेष्ट है जिसके इरदे में सुरद्धा है वो इसका लाब उठाता है सुरद्धा बिना कुछ नहीं मिलता सुरद्धा इस दा फाउंडिशन सुरद्धा नीम का पत्तर है तो यदि सुरद्धा इरदे में तो आपकी भक्ति रूपी बिल्डिंग भौत इसका इक्रेपर बन जाएगी भक्ति का पहाड लग जाएगा परमात्मा को आना ही पड़ेगा परमीश्र को आना ही पड़ेगा उस गोविंद को आपके लिए आना पड़ेगा गरूर की सवारी करके सिमर सिमर नर उतरई पारा भगवान का इस्मर्ण सबसे स्रिष्ट सभी कालों सभी आउस्थाओं में यह अर्जुन मेरा इस्मर्ण कर इस्मर्ण भक्ति है स्रवण भक्ति है सुनना भगवान की विश्टे में सुनना भक्ति है तरणं कीर्टनं विश्णो हूँ इस्मर्णं पाद सेवनं अर्चनं बंधनं दाश्यं साक्यं आत्म निवेदनं इन्नो भक्ति की रास्ते बतलाएं भगवान को प्रसंद करने के नव मार्गों से भक्ति प्रबल होती है आपकी ये दिन में से कोई व्यक्ति एक भी मार्ग को सब प्रतिशत अंगीकार कर ले यानि पूरी तरह से उस मार्ग पर चले तो उसको भी भगवान की फ्राप्ति हो जाती है दास्ता में भगवान की सेवा है भगवान की सेवा वात्शल्यता में भी है मा यशुदा मक्षन निकालके भगवान सरी कृष्ण को खिलाती है ये वात्शल्य भक्ति है हनुमान जी भगवान शरी राम की सेवा करते है ये दाश्य भक्ति है बिदुर जी विवीश्र्ण ये सव दास्वक्ति के इस्तंभ है है स्रेष्ट भक्त है शिरोमनी भक्त है प्रेमा भक्ति गोपियों की है स्रेष्ट भक्ति परम स्रेष्ट भक्ति है गोपी भाव स्रेष्ट भाव है इससे उपर कोई भाव नहीं इस सबसे स्रेष्ट भाव है भगवान से प्रेम करना भगवान की प्रेमी का बन कर यह आत्मा भगवान का अंश है भक्त दो प्रकार से भगवान को प्रसंद करते हैं या तो प्रेमी बन कर या प्रेमी का बन कर प्रेमी का का भाव प्रेमी भाव से भी स्रेष्ट है प्रेमी भाव सखा भाव है स्रेष्ट है अर्जुन का भाव है उधव का भाव है सुग्रीव का भाव है इस रिष्ट भाव है लिए प्रेमी भाव इससे भी सरिष्ट है वो गोपी भाव है भगवान को आलिंगन करने के अभिलाश आए भगवान के साथ विहार करने के अभिलाश आए भगवान को अपने दिल में समाए बसाए रखना दिन और रात और उनकी विरह में थड़पना ये उच्छतम गोपी भाव है भगवान के लिए मा ये शुदा माखर निकालती है ये वात्सल भाव है भगवान को अपना पुत्र समझ के पालती है ये वात्सल भाव है जैसे एक माँ अपनी पुत्र का हर तरह से ध्यान रखती है उसी प्रकार से भगवान को हर प्रकार से सुख देना चाता है उनको सुखी करना चाता है उनको प्रसंद करना चाता है पुत्रुवत ये वात्शल भक्ती है तो आपके अंदर जो भी भाव प्रगट हो रहा हो सच्चे रूप से उसी भाव में आप भक्ति कीजिए लिए दास भाव स्रेष्ट भाव है दास भाव से दास भाव भी हमको प्राप्त हो तो हम बड़े भाग साली है गोपी भाव तो बहुत उचा इस्तर है वहाँ पर त्यार नहीं दीजिए ये संसार में बठके हुई आत्माओं को कहां से गोपी भाव मिलेगा दास भाव मिल जाए उसके लिए अनुग्रह कीजिए प्रार्तना कीजिए भगवान से कि हमको अपना दास बना लो मीरा भाई दास भाव मांग रही है कि हमको चाकर बना लो हमको चाकर राको गोविंद हमको कुछ मद दो हमको अपना नौकर राक लो मेरा भाई एक स्रेश्ट भक्त भी चाकर बनने को प्रार्थना कर रही है फिर हम बोलें कि हम गोपी भाव में चले ही आए यह तो आपकी भक्ती प्रकरता पर जाती है तब गोपी भाव उद्य होता है आपकी भावना में यह पृथम दर्जा नहीं है यह तो पाँच्वा दर्जा है पहले दर्जे पर शान्त भाव है दूसरे पर दाश्ट भाव है दासका भाव तीसरे पर सखा भाव है चोथे पर बात्सल भाव है पाँच्वे पर उत्तम सिखर पर जाके गोपी भाव है इसलिए हमको बहुदा की सेवा करते हुए भाजन करना चाहिए बहुदा जिसनी भी सामर्थता हो उस सामर्थता से बहुदा करनी चाहिए यह भगवान की प्रिर्णा है हमको भगवान इस राजविद्या का वरणंग करते हुए आगे बढ़ रहे हैं और कह रहे हैं कि एसरद्धाना पुर्सा दर्मश्याष्य परंतप एप्राप इमाम निवर्तंती मृत्यु संसार वर्त्मनी भगवान कहते हैं कि जिन पुर्सों के इर्दे में सुरद्धा ही नहीं है दर्म के बारे में कुछ वो जानते ही नहीं है अधर्म में ही जिनोंने कदम रखा हुआ है या अज्यानता में ब्रमित हो रहे हैं अंदेरे में चल रहे हैं उजाले को पहचानते ही नहीं जिनके इरदे में कोई सरद्धा नहीं यह चोटी मोटी सरद्धा है तो वो डगमगाती हुई जैसी सरद्धा जिसे कोई वेल्यू नहीं ऐ सरद धाना पुर्शा धर्मश्याश्य परंतप ऐ प्राप्य माम निवर्तंते मृत्यू संसार वर्त्मनी ऐसे पुरुष तो बार-बार यह संसार में ही मृत्यू के ग्रास बनते हैं मृत्यू के आहार बनते हैं ऐ प्राप्य माम वो मुझे प्राप्त नहीं करते हैं कैसे प्राप्त करेंगे लिए भगवान ने तो बोल दिया आप लोग भी जानते हैं बिना सरद्धा के आप भगवान को कैसे प्राप्त करोगे आप भी जानते हैं इस बात को लिए भगवान ने भी बोल दिया हूँ बात भगवान सिंपल सरल इर्दे से यह ग्यान दे रहे हैं सरल इर्दे में जो आया उन्होंने बोल दिया कि अगर सर्दा नहीं है तो तुम कैसे मुझे प्राप्त करोगे जब तुम धर्म के बारे में जानते ही नहीं तो मुझे कैसे प्राप्त करोगे जब आत्मा का ग्यान भी तुमको नहीं है कि तुम एक आत्मा हो तो मुझे कैसे प्राप्त करोगे मुझे कैसे जानोगे जब तुम इतना ही जानते हो कि मैं एक शरीर हूँ अब मैं बुड़्डा हो गया अब मैं मर गया तो तुम धर्म के बारे में क्या जानते हो कुछ नहीं जानते जब कुछ नहीं जानते और कुछ भी सरद्धा तुमारे अंदर नहीं है तो भला मुझे कैसे प्राप्त करोगे अरे मुझे प्राप्त करने के लिए तो आपके इर्दे में द्रड सरद्धा होनी चाहिए मेरी द्रड सतत भक्ती होनी चाहिए मेरा सतत इसमरन होना चाहिए मुझसे प्रेम होना चाहिए सतत ज़र तेल की दार सतत गिरती है ऐसे प्रेम सतत बहना चाहिए रिदे से भगवान की प्रति तो सरद्धाई नहीं तो भगवान की प्रति कैसे होगी ऐसरद्धाना पुरसा धर्मशाश परंत परंतफ कहा है जो अपने शत्रों को सजा देता है अर्जुन का नाम परंतफ दिया है परंतफ जिसको देखते ही शत्रु भागते हैं काम, क्रोध, मद, मो मत्सर, लालच ये विशेश शत्रु हैं ये अर्जुन की पास नहीं ठिकते अर्जुन को संबोधित करें परंतफ कहकर हे परंतफ ये कहा से तुझे मोह आ गया कि मेरे मर जाएंगे मोह तो तेरे पास ठिकता ही नहीं ये आर एच चैस्ट आइजर आव दाइनेमीज तुम तो अपने शत्रों को सजा देने वाले हो इसलिए भगवान के एक एक वानी में ग्यान वान है ग्यान का बान छुपा हुआ है अर्जुन को बान मार रहे हैं परंतप कहे करके अर्जुन मोह ग्रस्त है संसार मोह ग्रस्त है भगवान ने बान मारा है परंतप कहे करके कि तुम ब्रह्म स्वरूपा आत्मा हो तुमसे तो ये कामकरोद मदमो भैबीत होते हैं तुम्हारे पास नहीं फटकते, फिर ये तुम्हें क्या हो गया आज, कि तुम कामी बने हुए हो, भोगी बने हुए हो, क्रोधी बने हुए हो, मोहित हो रहे हो, मेरे और मैं और मेरे पर, शरीनों पर, इन खजानों पर, इन कार और बंगलों पर, इपद और प्रतिष्ठाओं पर ए सरदधानाः पुरसाप धर्म इशियाश्च पृरंत्म ए प्राप इमाम मुझे प्राप्त नहीं कर सकते जिनके इरंदे में सरद्धा नहीं है वो मुझे जानी नहीं सकते प्राप्त करना तो बहुत दूर है तो बताएए जिन लोगों के इरदे में भगवान सिरी कृष्ण के प्रती एक प्रतीशत भी सरदा नहीं है और वो गीता की व्याख्या करते हैं उनको कैसे भगवान समझ भगवान की समझ प्राप्त होगी भगवान की विसे में वो बला क्या व्याक्या करेंगे और क्या भगवान को जानेंगे और कैसे भगवान को प्राप्त होंगे जिनकी नीम खोकली है वो कैसे भगवान उठाएंगे उठाई नहीं सकते कैसे कदम उठाएंगे भगवान की और भक्ती की और भगवान के धाम की और जाने के लिए मोक्ष को पाने के लिए जिनकी सरदाई, सरदारूपी नीम खोक लिये है कैसे कदम उठाएंगे पंगा आदमी कैसे आगे कदम बढ़ाएगा जिसके पाउं काम ही नहीं करते ऐसे ही है जिनकी सरदाई खोक लिए है सरदाई नहीं इरदे में बगवान के प्रति सरदा नहीं है और वो गीता की व्याक्या करते हैं ऐसी व्याक्या हैं जूट हैं गीता के पवित्री स्लोकों के साथ में पोती हुई श्याई है जिसमें केवल उनकी ही वासना छप्पी हुई है भगवान कहना क्या चाते हैं और वो कह क्या रहे हैं अपने स्वार्थवश पवित्र भक्त के भगवान के शुद्ध भक्त के मुखसे निकले हुए हुआनी सुननी चाइए समझनी चाइए जिन ज्यानी भक्तों ने मुझे तत्व से जान लिया है उनके चरणों में हे अर्जुन जाकर प्रणाम कर और उनसे वो विद्या प्राप्त कर जिस विद्या के प्राप्त हो जाने से मेरी भक्ती, मेरी पराभक्ती की प्राप्ती होती है मेरी प्राप्ती होती है सरद्धा ही नहीं है ऐसे गुरूओं के पास जाके तुम क्या लोगे भगवान को समझ लोगे नहीं भगवान के पृति सरद्धा नहीं है ऐसे गुरूओं के चक्कर में जाके क्या लोगे मोक्ष को प्राप्त कर लोगे नहीं भगवान के धाम को प्राप्त कर लोगे? नहीं भगवान को प्राप्त कर लोगे? नहीं भगवान के समझ लोग जान लोगे? नहीं नहीं जान सकते नहीं कदम बढ़ा सकते ऐसे गुरू के पास जाके तेली के कोलू के बैल तो बढ़ सकते हो कि यहाई जनम मरर जना ब्यादी में चक्क्र लगाते हो बस बाकि एक कदम भी इटर्निटी की तरफ आपका नहीं उठता यह दिया आपके इर्दे में सरद्दा नहीं यह आपका गुरु कोई शुद्ध भगवान का भक्त नहीं ऐ सरद्धाना पूर्सा धर्मश्याश परंतप एप्राप्यमाम निवर्तंते मृत्यू संसार वर्त्मनी यह मृत्यू संसार से नहीं निकल पाता है बार बार मृत्यू का ही भोजन बनता है मृत्यू के मुख में जाता है जनम मरन जना व्यादी के चक्कर में भटकता है बार बार पुन्रपी जननम पुन्रपी मरनम बार बार अलग-अलग माताओं के गर्वों में जाके उल्टा लटकता है कर्मों के अनुसार मुझे प्रात्त नहीं होता मेरी प्रात्त तो मेरी शुद्ध भक्तों को ही होती है उस परमधाम की प्रात्ती मेरी शुद्ध भक्तों के लिए है जिनके हिर्दय में सरद्धा नहीं सरद्धा भी तीन प्रकार की कही है वो भी भगवान आगे गीता में समझाएंगे सतोगोनी सरदा, रजोगोनी सरदा और तमोगोनी सरदा तमोगोनी सरदा जिनके अंदर होती है वो कहते हैं भगवान कि वो भूत प्रेतों को यक्षकिन राक्षसों को पूछते हैं या अपने बोसों को प्रसन करते हैं अपने बोस के प्रती सरदा होती है सरदा तो उनके हिरदेम होती है लिए अपने बोस के प्रती सरदा होती है अपनी फैक्टली के प्रती सरदा होती है अपनी औरत के प्रती माबापों के प्रती सरदा होती है अपने बुरे कर्मों के प्रती सरदा होती है तमोगुनी लोगों की बूत प्रेतों की और जादु टोने करने वाले गुरुओं की प्रती सरदा होती है यह सरदा किस काम की यह सरदा तो नरख में ले जाने वाली सरदा है माता पिता मैंने इसलिए कहा कि शरीरों के प्रति सर्दा होती है कि ये मेरा मैया है ये मेरा बाप है ये मेरा भाई है ये मैं हूँ और कौन है पता नहीं मरने ही दो सबको ये तमो को नहीं सर्दा है भूत प्रेतों की सर्दा है रजोगुनी सरद्धा है देवताओं को पूझ रहे हैं लोग क्योंको संसार का बैभव चाहिए धन चाहिए पुत्र चाहिए पद चाहिए पृतिष्टा चाहिए तो देवताओं को पूझ रहे हैं युद्मे फत्य पाने के लिए दुर्गा माताओं को पूझ रहे हैं काली माता चामुंड़ा माता शंकर भोलेनाथ यह रजोगुनी सरद्धा है सत्वगुनी स्रद्धा में आदमी भजन करता है मुझे जाननी की कुशिश करता है मेरी सेवा में आता है, मेरी शरण में आता है और सिद्धी को प्राप्त करके जब सिद्ध हो जाता है तो मुझे प्राप्त करता है मेरा धाम प्राप्त करता है मुझे प्रसंद करता है मैं उससे मिलता हूँ आकर तो यह सरदा है सरदा बेरा भगवान की प्राप्ति नहीं है भगवान को पाने के लिए तो भगवान के प्रती अटूट सरदा होनी चाहिए और सरदा और विश्वास में बहुत भेद है यह भी जान लेना बिश्वास तो आज आपका है कल तूट सकता है जैसे एक मित्र के साथ आप बिश्वास रखते हैं कि मेरा मित्र के साथ मेरा बहुत बिश्वास है कभी आपने मित्र को दस जार रुपे दिये कि मेरा मित्र है दे देगा वापिस लोटा देगा मुझे विश्वास है और जब वो नहीं लोटाता है तो आपका विश्वास तूट जाता है फिर आप कहते हो मैंने तेरे उपर विश्वास किया था तू कहता था पूर्ण मांसी को दूंगा अब तो कई पूर्ण मांसी निकल गई देता क्यों मेरे पैसे कैसा मित्र है तो तेरे उपर मुझे कोई विश्वास नहीं चला जा इधर से आपका विश्वास टूट गया विश्वास ऐसी चीजह है जो बनता और बिगड़ता है यानी सरसार का सुर्दा है वो आत्मा की भावना पवित्र भावना में जड़ जमाता है सुर्दा जमाती है सुर्दा एक बर जब जड़ जमा लेती है तब तूटती नहीं आपके सामने मृत्व भी आए नहीं तूटती तकलीफ एहाय नहीं तोटती जिसके सरदा गहरी जड़ जमा कि बगवान के परती है वह सरदा कैसे तोटेगी नहीं तोटेगी उसके सामने कितनी भी आपति भीपति यहाँ सरदा नहीं डगमगाएगी वो दुख में भी राम का नाम लेगा या सुख में भी राम का नाम लेगा, महलों में भी उसको वास दिया जाए, तो भी उसको निभूलेगा, उसके ही गुरगान करेगा, उसको ही धन्नवाद देगा, और अत्यनत दुखों में भी चला जाए, तो भी उसको धन्नवाद देगा, उन दुखों को भी भगवान का ही ग्रहन करेगा और सोचेगा कि कोई भगवान की कृपा से कोई मेरा पाप कट रहा है इस दुख के कारण जब पापा उसे उरिण हो जाऊँगा तो सुखी मिलेंगे नहीं सरद्दा नहीं तूटेगी सरद्दा आड़ीगा बनी रहेगी नहीं डिगेगी सरद्दावा लबते ग्यानम सरद्दावा नहीं ग्यान की प्राप्ति कर पाते हैं राजविद्या को प्राप्त कर पाते हैं जिनकी सरद्दा गीता के उपर है गीता का ग्यान पर प्राप्त कर पाते हैं जिनकी सर्दा नहीं है वो कैसे करेंगे गीता ग्यान तो उनको ही प्राप्त होगा जिनकी सर्दा गीता पर है जिनकी सर्दा कहीं अन्यत रहे उनको कैसे गीता का ग्यान प्राप्त हो भवानी कहा है कि ये मृत्यु संसार में बार बार आते रहते हैं जनम लेते हैं, मरते, बुड़ा पाता है, डुकरा जाता है बीमारिया गेर लेती हैं, कैंसार डाइबिटिक्स, टीबी, दमार और कोई आखों से दिखता बंद हो जाता है, दाथ सारे निकल जाती है मुँ में बास आती है, जुर्या चेरे पर हो जाती है कोई मिलना बेटना भी पसंद नहीं करता, रिष्टेदार और मित्र लोग भी आते बंद हो जाती है बुड़ापा कोई नहीं चाता, लिए बुड़ापा आता है, मृत्यू आती है फिर पुनर जन्म होता है, जवानी में लाग समिश्याओं से जुजे, फिर बुड़ापा आ गया, फिर मृत्यू आ गया फिर कहीं कोई मा की कर्मों के अनुसार, किसी मा के गर्म में जाके लटकते हैं, छोटे से, फिंड की तरह, आत पाव निकलते हैं, सर निकलता है, उवाँ उवाँ करके बाहर निकलते हैं, बाहर निकलते हैं, उवाँ उवाँ करने लगते हैं पेरों पर खड़े होती हैं, खिलोनों से गेलती हैं, आई, आई करती हैं फिर बड़े पड लिख जाते हैं, फिर मरते हैं यह बहुलों यह जनम मरन जराव्यादी के चक्कर में तेली के कोलू का बैल घुमता है, ऐसे बस एक ही जगह चकर लगाते रहते हैं आप में देखा तेली के बैल की आँकों पर काली पट्टी लगी होती है ऐसे ही अंदकार में जीवन जीते हैं मुझे प्राप्ति नहीं कर पाते हैं मेरी प्राप्ति नहीं होती मेरी प्राप्ति तो उनको होती है जिन के रिदे में मेरे प्रती सरदा है अटूट सरद्धा